S S C stenographer grade C D test series, गति सौ शब्द प्रति मिनट, कुल शब्द एक हज़ार। Be ready, five four three two one start. पहली बात, भारत सरकार की ओर से आपके मंत्रालय द्वारा प्रधानमंत्री सड़क योजना का निर्माण हुआ। यह एक सराहनीय कदम है। आज का जो बजट है जिसमें इस योजना में और ज़्यादा बढ़ोतरी होनी चाहिए थी, उसमें बढ़ोतरी नहीं हुई। मैं चाहूँगा कि आबादी के आधार पर जहाँ पाँच सौ से हज़ार की आबादी है, उन गांवों को पक्की सड़कों से जोड़ने का प्रावधान था। मुझे लगता है कि शायद आपने यह योजना समाप्त कर दी है। हम आपसे चाहेंगे कि जब आप अपना उत्तर दें तो इस तरफ भी प्रकाश डालें। पैरा उपाध्यक्ष महोदय, लेकिन जनाब, मैं आज यह कहते बेहद तकलीफ महसूस करता हूं कि हिंदुस्तान के पंद्रह करोड़ से भी ज़्यादा मुसलमान आज कई महाज पर दलित भाइयों से भी पीछे चले गए हैं। यह बात मैं खुद नहीं कह रहा हूँ, यह बात प्रधानमंत्री जी के जरिए कायम हाई पावर सच्चर कमेटी कह चुकी है। ऐसे में ज़रूरी था कि इतनी बड़ी पिछड़ी हुई आबादी को पुनः ऊपर उठाने और आगे लाने के लिए इसी तरह का इंतज़ाम किया जाता, जिस तरह आज़ादी के फ़ौरन बाद एक ख़ास तबके को ऊपर उठाने और आगे लाने के लिए किया गया था। विराम। मैं इस हक में नहीं हूँ कि हमारे दलित भाइयों से उनका कोई हक छीन लिया जाए। मैं यह भी मैं नहीं कह सकता कि उन्हें अब आरक्षण की सहूलियत न दी जाए, इसलिए कि उन्होंने भी एक लंबे अरसे तक पसमानदगी की मार झेली है। लेकिन मैं यह ज़रूर कहूँगा कि जब यह साबित हो गया है कि मुसलमानों की हालत आज दलितों से भी ज़्यादा ख़राब है, तो फिर मुसलमानों के साथ भी वैसा ही सलूक न करने का क्या न्याय है।
मुसलमान एक अरसे से आरक्षण की मांग करते आ रहे हैं, लेकिन उनकी मांग को नज़रअंदाज किया जाता रहा है। मैं मानता हूं कि धर्म के आधार पर कोई आरक्षण नहीं दिया जा सकता। मैं यह भी मानता हूं कि मुसलमान पिछड़े हुए नहीं हैं, लेकिन मुसलमानों की अक्सरियत पिछड़ी हुई है और इस बात सब मान चुके हैं। ऐसी सूरत हाल में उन्हें आरक्षण न देकर हम इंसाफ के तकाजों को पूरा करने में कोताही तो नहीं कर रहे हैं। यह भी आपने कहा है कि एक सांसद पंद्रह सौ रुपये तक कमाने वालों के लिए सिफारिश कर सकता है। यह पंद्रह सौ रुपये तक की जो बात कही है, यह कोई बड़ी बात नहीं है। इसे तीन हज़ार रुपये करना चाहिए था। आज नरेगा में काम करने वाले मजदूरों को हर दिन सौ रुपये कम करने के हिसाब से भी महीने में तीन हज़ार रुपये की मजदूरी मिलती है। इस तरह से नरेगा में मजदूरी करने वाला मजदूर भी आपकी इज्जत स्कीम में नहीं आता। आप किसे इज्जत देना चाहती हैं? यह जो पंद्रह सौ रुपये तक की आमदनी वालों के पास देने की बात है, यह पास किसी के उपयोग में नहीं आएगा। नरेगा में काम करने वाले मजदूर को भी महीने में तीन हज़ार रुपये मिलते हैं, तो क्या आप इसे बढ़ाकर तीन हज़ार रुपये नहीं कर सकती? पैरा महोदय, भारतवर्ष में एक बाढ़ एक बड़ी समस्या है जिससे देश का पचहत्तर प्रतिशत भाग प्रभावित होता है। हर वर्ष बड़ी संख्या में जनहानि होती है, अरबों रुपए की संपत्ति नष्ट हो जाती है। इसके लिए हमें बड़ी बड़ी नदियों में उद्गम स्थल से ही गाद व गंदगी के प्रभावी नियंत्रण की सख्त आवश्यकता है। गंदगी व गाद के चलते नदियों की जल ग्रहण क्षमता काफ़ी कम हो गई है। इसके अलावा सूखा भी राष्ट्रीय स्तर पर एक बड़ी समस्या है।
जिससे जूझने के लिए शासन को हजारों करोड़ रुपए खर्च करने पड़ते हैं, लेकिन सूखाग्रस्त क्षेत्रों में हालात आमतौर पर बद से बदतर ही रहते हैं। बाढ़ एवं सूखे जैसी प्राकृतिक आपदाओं से प्रभावी रूप से निपटने के लिए आपदा प्रबंधन एवं नियंत्रण प्राधिकरण का केंद्र व राज्य स्तर पर प्रभावी गठन किया जाना चाहिए तथा केंद्र से राज्य को व राज्य से केंद्र को सूचनाओं का संप्रेषण भी त्वरित होना चाहिए। साथ ही इस मामले में कोताही बरतने पर अधिकारियों कर्मचारियों की जवाबदेही भी सुनिश्चित करने का प्रावधान होना चाहिए। बाढ़ प्रबंधन के लिए अत्याधुनिक तकनीक की व्यवस्था करना अत्यंत आवश्यक है। सूखे व बाढ़ के कारण हमारे देश में वन क्षेत्र का तेजी से समाप्त होना है। यदि वृक्षारोपण के लिए केंद्र व राज्य के स्तर पर जमीनी कार्यक्रम प्राधिकरण बनाकर युद्ध स्तर पर व्यवहारिक रूप से सघन वृक्षारोपण कराया जाए व देशवासी वृक्षों के महत्व को समझें तो निश्चित ही दोनों समस्याएं काबू में आ सकती हैं। वृक्षारोपण केवल शासकीय प्रयासों से ही संभव नहीं है। इसके लिए आम जनता में गंभीर चिंता व वृक्षों के अभाव से प्राकृतिक संतुलन बिगड़ने के दुष्परिणामों से अवगत कराने के लिए जन जागरण के कार्यक्रम भी बेहद ज़रूरी हैं। सघन वृक्षारोपण का सपना तभी साकार हो सकता है विराम जब देश के आम आदमी को इसमें भागीदार बनाया जाए। इसके लिए संसद से लेकर गांव की चौपाल तक, शहर से लेकर नुक्कड़ व बाजार तक, हर स्तर पर राष्ट्र हित में हम सभी को मिलकर प्रयास करना चाहिए। आपने मुझे बोलने का मौका दिया, इसके लिए आपको धन्यवाद देता हूँ। मैं यहाँ पर कहना चाहती हूँ कि यदि संवादहीनता होती तो शायद हम भारत को आज़ाद नहीं करा सकते थे। गांधी जी की अहिंसा के सिद्धांत के आधार पर हम अहिंसा को नहीं भूल सकते और हम संवाद को भी नहीं भूल सकते। संवाद से बड़े बड़े मसले हल हो सकते हैं।
संवाद को भूलकर केवल राजनीति के धरातल पर और केवल राजनीति की मिट्टी पर खेती करना कहाँ तक उचित होगा। इसलिए मैं सदन से अपील करना चाहती हूँ कि आज हम कश्मीर के उन लोगों से अपील करने को यहाँ पर खड़े हुए हैं कि वे भारत सरकार पर विश्वास करें कि उसने हमेशा उनका साथ दिया है और वह हमेशा उनका साथ देगी। हम कश्मीर में लोगों को निश्चित तौर पर शांति का एक अवसर देना चाहते हैं और इसीलिए अवसर चाहे वे रोज़गार के हों, चाहे वे भौतिक और मानव संसाधन के हों, उसके लिए सरकार कोई भी कोताही नहीं बरत रही है। पूर्णविराम।